Hello, hello.
ये जो पब्लिक है ये सब जानती है, पब्लिक है। ए बाबू, ये पब्लिक है, पब्लिक।
प्रयागराज उत्तर विधानसभा क्षेत्र में ही प्रयागराज हाईकोर्ट आती है। ऐसे में वहाँ रहने तमाम जो अधिवक्ताएं हैं वो किस तरह देखते हैं सरकार के कार्यकाल को 5 साल के, क्योंकि पब्लिक है सब जानती है, हालांकि अधिवक्ताएं हैं लेकिन यहाँ आम जनता भी है और इनसे जानकारी हम लेंगे कि पिछले 5 सालों में जो सरकार का कार्यकाल रहा है वो किस तरीके का रहा है। और ये क्योंकि इंटेलेक्चुअल लोग हैं और समझते हैं सरकारी कार्य प्रणाली को कि किस तरीके सरकार काम करती है, क्या इनको लगता है कि हाँ हाई कोर्ट के इस क्षेत्र में कुछ बदलाव हुए कि नहीं हुए? यहाँ कुछ लोगों से बात करेंगे। सर, मैं आपसे पहले बात करना चाहूँगा कि ये बताइए कि चुनाव अब आने वाले हैं और आप लोग अधिवक्ता हैं, हाई कोर्ट यहाँ पर है उत्तर क्षेत्र में, इसके प्रयागराज के क्षेत्र में 5 साल में कुछ बदलता हुआ नजर आया आप लोगों को?
देखिए, यहाँ पे ये 5 वर्षों की बात तो आप पूछ रहे हैं, लेकिन 2 वर्ष से ये कोरोना महामारी जिस तरह से अधिवक्ताओं के ऊपर प्रभावशाली रही, आज भी आप हैं, पूरे जगह रैलियां सरकार कर रही है, अपने सभी कामों को कर रही हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ अधिवक्ताओं का जो कम जूनियर अधिवक्ता हैं या नए अधिवक्ता हैं, जिस तरह से ये आज 1.5-2 महीने से लगातार हाई कोर्ट बंद कर दिया गया है, केवल वर्चुअल चल रहा है। क्या राजनीतिक परिवेश कहाँ चल रही हैं?
रैलियां भी तो वर्चुअल चल रही हैं, इलेक्शन कमीशन ने तो रोक लगा रखी है,
कभी आप, अगर आप पत्रकार हैं, अभी आप देखिए कल गृह मंत्री जी गए थे, कहाँ रुक रहे हैं?
रोकना पड़ा उनको,
ये तो केवल आप हर जगह की रैली को आप देखिए, उनके जाने पे क्या जो आदेश है कि 5 व्यक्तियों को रहना है, डोर टू डोर कैंपेन करना है, केवल 5 लोग वहाँ दिखते हैं।
उनको रोकनी पड़ी अपनी रैली, भीड़ें इतनी इकट्ठा हो गई। जो प्रयागराज हाई कोर्ट है ये बहुत फेमस जगह मानी जाती है और पूरे उत्तर प्रदेश से लोग यहाँ पर आते हैं। कुछ बदलता हुआ नजर आया पिछले 5 सालों में आपको इधर?
भैया, बदलता हुआ तो हमें कुछ नहीं नजर आया। हमने तो सिर्फ एक चीज़ देखा, हमने सिर्फ एक चीज़ देखा कि जिस तरीके से अन्ना जानवर जो आवारा पशु टहल रहे हैं गोवंश वाले, इनको लिए गोवंश आश्रय स्थल भी इन्होंने बनवाया। लेकिन हम तो देख रहे हैं कि सड़कों पर, हाईवे पे आप चलिए, अभी देखिए।
नहीं, ये तो एक बहुत कॉमन समस्या है, मैं मान रहा हूँ, पूरे उत्तर प्रदेश में घूम रहा हूँ मैं, हर जगह की ये समस्या निकल कर आ रही है।
नहीं, अच्छा,
लेकिन अगर इस क्षेत्र की बात करें, उत्तरी विधानसभा की, प्रयागराज के, क्योंकि हाईकोर्ट यहाँ पर है, आप लोग सरकार के कार्यकाल को पिछले किस तरह देखते हैं?
अगर हाई कोर्ट के परिप्रेक्ष्य में आप बात कर रहे हैं तो हाई कोर्ट के परिप्रेक्ष्य में सिर्फ इतना बता दीजिए कि ये 5 साल इनकी गवर्नमेंट लगभग जा रही है, चली ही गई है, नोटिफिकेशन आ गई है।
बिल्कुल जारी है,
अब इलेक्शन होगा 10 मार्च के बाद, क्या होगा ये तो जनता खुद तय कर देगी। लेकिन 5 साल में 2.5 साल तो इन्होंने खा लिया सिर्फ कोरोना के चक्कर में। इस समय जो नई नहीं, हर जगह की समस्या थी,
वो तो हर जगह की समस्या थी ना, तो दिल्ली में भी थी, उत्तर प्रदेश में भी थी, उत्तराखंड में भी थी, पूरे देश में थी।
ठीक है, लेकिन इस जगह पे जो आया, अब इन्होंने इस तरह से यहाँ पे पुलिस प्रशासन को लगा दिया, सीआरपीएफ बुला दिया, गेट बंद है। हम अधिवक्ता हैं, कोई चोर उचक्के डकैत नहीं है कि आतंकवादी हैं, हम अंदर नहीं घुस पाएंगे।
वो तो देखिए, वो तो कोरोना के चलते हुए सुरक्षा कारण से मद्देनजर ये करा है ना।
नहीं, सुरक्षा के कारण से है तो हमारे चैम्बर बने हुए हैं, हम अपने चैम्बरों में तो जा सकते हैं, हम अपने चैम्बर में भी नहीं जा पा रहे हैं।
मतलब बाहर अंदर जा ही नहीं पा रहे हैं।
बिल्कुल अंदर नहीं जा पा रहे हैं। तो यहाँ पे 7-8 गेट हैं और 7-8 गेट में से एक भी गेट ऐसा नहीं है जिससे कि हम एंट्री ले सकें अपनी।
मतलब आपका ये कहना है कि कोरोना काल में जो अधिवक्ताओं की समस्या थी वो कहीं ना कहीं और ज़्यादा बढ़ गई,
ज़्यादा बढ़ी हुई है। हम लोग जब अपने ही घर में अंदर नहीं जा पा रहे हैं, घर हमारा है लेकिन नाम का है, ताला लगा हुआ है, हम अपने ही घर में एंट्री नहीं पा रहे हैं।
लेकिन वर्चुअल हियरिंग तो चल रही है ना, वो तो आप लोगों की सेफ्टी के हिसाब से देखा गया है।
वर्चुअल हियरिंग हो रही, वर्चुअल हियरिंग अगर किया गया है हमारी सेफ्टी के लिए है तो चलिए हम मानते हैं। हम लोग जब एंट्री अंदर नहीं पा रहे हैं, इसके बावजूद हमारे जजेज जो महोदय लोग हैं ये भी जो है वो पॉजिटिव होते जा रहे हैं। तो हमसे कहाँ खतरा है?
मतलब कोरोना काल में आप लोगों की समस्या बढ़ गई।
इसका मतलब इनको कहीं कहीं दूसरी जगह इतने ज़्यादा बढ़ गई है और सरकार ने इस पर कोई भी कदम नहीं उठाया।
कानून व्यवस्था की बात हम कर रहे हैं क्योंकि जैसे उन्होंने
कानून व्यवस्था की बात यह है कि हमारे उत्तर प्रदेश के मुखिया मुख्यमंत्री जी Yogi Adityanath जी हैं। Yogi Adityanath जी के विचार पे, उनके कर्मों पे, उनके स्वभाव के बारे में पूछा जाए तो कहीं से भी उनके ऊपर अंगुली नहीं उठाई जा सकती,
आपका कहना है कि कार्यकाल बहुत अच्छा रहा है,
अरे बोले दीजिए भाई,
नहीं उठाई जा सकती। अब मेरा ये कहना है कि मुख्यमंत्री जी चाहे जिस पार्टी के हों, घर घर और दरवाजे दरवाजे और खेत खेत किसी की जाके सुरक्षा नहीं कर सकते। उनका शासन प्रशासन।
जिम्मेदारी है ना उनकी पूरे प्रदेश की उनके ऊपर।
जी जी
घर घर कौन जाता है? अगर कोई दुर्घटना अगर हो रही है प्रदेश के मुख्यमंत्री की जिम्मेदारी होती है। आप कैसे कह रहे हैं कि उंगली नहीं उठा सकते उनके
हाँ ठीक है।
पूछ रहे हैं, जवाब देंगे।
आप
आप उनके पक्षधर मत बनिए, किसी के पक्षधर मत बनिए आप।
हमारा ये कहना है कि घटना दुर्घटना होती है तो उनको पहले से जानकारी नहीं होती, वो माफी
पहले तो किसी को नहीं होती, लेकिन बाद में तो जानकारी ले सकती है ना।
तो जानकारी ले सकते हैं तो उस पर एक्शन होता है, कार्रवाई होती है।
कार्रवाई हो रही है नहीं हो रही है, ये बताइए।
कोई देखिए, अभी मेरे मित्र अधिवक्ता ने काजल पांडे जी का जिक्र किया, उस पर कोई एक्शन नहीं लिया गया, कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है। दूसरी बात, सर ने कहा कि मुख्यमंत्री जी का नाम और मुख्यमंत्री जी का नाम और वो, तो मुख्यमंत्री की रिस्पॉन्सिबिलिटी उनके नाम से नहीं पद से होती है। पद में होने के कारण जनता की जिम्मेदारी है, पूरे प्रदेश का भार होता है और जो भी व्यवस्था है, कानून से लेके बेरोजगारी से लेके महंगाई से लेके एनीथिंग, कोई समस्या हो प्रदेश में उस पूरी पूरी
मुख्यमंत्री की जिम्मेदारी बनती है। तो ये बताइए मुख्यमंत्री अपनी जिम्मेदारी निभा पाए नहीं निभा पाए पिछले 5 सालों में?
नहीं निभा पाए। एज ए वकील कोरोना काल में सारे वकील हैं, कोई हाँ नहीं वकील, जब हम वकील हैं
लेकिन उसको हटा दिया जाए तो, कोरोना काल को हटा दिया जाए तो उसके बाद बात
उसके बाद भी कोई नहीं है। अभी कोरोना काल नहीं, इसके पहले देखिए एक मिनट, वकीलों के लिए ना कोई अस्पताल की व्यवस्था है,
एक पैसे का कोई लीगल एड नहीं आया है।
अलग से थोड़ी की जाएगी उसकी व्यवस्था।
नहीं, क्यों नहीं की जाएगी? इतना हाईकोर्ट है पूरे प्रदेश का, पूरे प्रदेश के वकील है, उनका परिवार है,
तो आपका कहना है कि अलग से एक अस्पताल बनाया जाए आपके
हाँ अस्पताल। और दूसरी बात तो ये है कि जो जूनियर
मुख्यमंत्री जी इनके लिए अस्पताल बनाइए अलग से।
और जूनियर अधिवक्ता है, वो जो नए नए आते हैं, उनके लिए जो कोरोना काल में तंगी आई, उनके परिवार है, उनके जीविकोपार्जन के लिए सबके लिए व्यवस्था की आपने।
राशन की व्यवस्था किया, भत्ता एक्सेट्रा एक्सेट्रा। वकीलों के लिए कोई ऐसी सुविधा, कोई ऐसी मतलब फैसिलिटी नहीं है जिससे वो अपना इस कोरोना काल की तंगी के हालत में अपनी जीविकोपार्जन की कर सकें और अपना परिवार चला सकें।
इनका ये कहना है कि जो कोरोना काल था उसमें जो अधिवक्ता हैं, जो जूनियर अधिवक्ता भी बनकर आए थे, क्योंकि उनको नए केस मिल नहीं रहे थे, तो ऐसे में उनके लिए कहीं ना कहीं रोजगार की मुसीबत आ गई थी।
लखनऊ में पूरे अधिवक्ता अपने चैम्बर में जा रहे हैं, यहाँ पे क्यों नहीं जा रहे हैं?
यहाँ नहीं जा रहे, वहां जा रहे हैं।
यहाँ नहीं जा रहे हैं। दूसरी चीज कि अगर आपको कोरोना जज साहब को हो रहा है तो वो नीचे अपने ऑफिस में बैठे हैं, हम अपने कोर्ट में बहस करेंगे। आपको आपसे हमसे क्या लेना देना है? आप अपनी कोर्ट में रहिए, मैं अपने कोर्ट में। बरुआ चल डायरेक्ट, किसी के पास इतना बड़ा लैपटॉप नहीं है, आप तो कहते हैं लैपटॉप से बहस होगी। कितना यहाँ किसके किसके पास लैपटॉप है?
तो सरकार को कहीं ना कहीं सुविधा करनी चाहिए थी उसके लिए।
सुविधा सरकार को स्वयं देना चाहिए और हर वकीलों को 10-10 हजार रुपया देना चाहिए इस कोरोना काल में क्यों नहीं दिया? कहाँ जाए वो बेचारे?
ये इनकी मांग है कि कोरोना काल के चलते जो अधिवक्ता हैं बहुत परेशान रहे हैं। हम कुछ और लोगों से बात करते हैं। सर, मैं आपसे बात करूंगा, ये बताइए कि जो तमाम अधिवक्ता अपनी बात रख रहे हैं कि समस्या काफ़ी रही उनके सामने, और क्या आपको लगता है कि हाँ सरकार ने पिछले साल में ये शायद करना चाहिए था वकीलों के लिए या फिर इस हाई कोर्ट के लिए कि जो सुविधाएं हैं वो सुगम हो जाती हैं या फिर मुश्किलात कुछ ज़्यादा हैं अगर कोरोना काल को हटा दिया जाए तो?
हाँ, संसाधनों की कमी है वकीलों के पास। देखिए, यहाँ गांव क्षेत्र से भी जुड़े अधिवक्ता हैं, उनके पास वैसे मोबाइल नहीं, स्मार्टफोन नहीं है, लैपटॉप नहीं है, तो ये सब समस्याएं आती हैं, कनेक्टिविटी की समस्याएं। और दूसरी चीज़, महामारी के समय में इन्होंने प्रतिबंध लगाया, लेकिन प्रतिबंध में एक समरूपता होनी चाहिए, हर जगह ये प्रतिबंध रहे। अभी आज न्यूज़पेपर में पढ़ा गया है कि 1 करोड़ लोग मौनी अमावस्या पर स्नान करेंगे, तो वहाँ भी तो महामारी फैल सकती है ना। और यहाँ तो सारे प्रोटोकॉल के पालन किए जा रहे हैं सब लोग।
माघ मेला भी पूरा चल रहा है अभी, माघ मेला भी चल रहा है अभी।
जी जी जी, अरे अभी वही तो मैं बता रहा हूँ आपसे कि आज पेपर में दिया है कि कल 1 करोड़ लोग नहाएंगे उसमें, तो वहाँ भी तो महामारी फैलेगी। अरे हम तो यहाँ सारे प्रोटोकॉल का पालन करके ही हाई कोर्ट में प्रवेश कर रहे हैं। कोई भी अधिवक्ता विदाउट मास्क नो एंट्री।
जी हाँ, आप कुछ कहना चाह रहे हैं?
हाँ, एक्चुअली होता क्या है कि जैसे वर्चुअल जो चल रही है, अभी सारे जजेस अपने चैम्बर से में हैं, बहस हम अभी करके आ रहे हैं वेबेक्स पे। सबसे बड़ी चीज़ है कि उनके ड्राइवर, उनके गनर, उनके चपरासी अभी हमारे ही बीच में मूंगफली खा कर जाएंगे और उन्हीं की गाड़ी से जाएंगे, कोरोना उनको नहीं फैलेगी। हम प्रोटोकॉल का पालन,
तो नियम सिर्फ वकीलों के लिए बना दिए।
हाँ यस, अगर मैं प्रोटोकॉल का पालन करके जाऊं, मैं मास्क लगा के जाऊं और विद इन 5 या 5-10 लोग जाते हैं, कहाँ कोरोना फैलेगा? आप शीशा लगाए हैं, मास्क वो लगाए, मास्क लगाए हैं, लेकिन आपका चपरासी हमारे बीच में दाना खा रहा होगा, कहीं लाई चना खा रहा होगा, चाय पी रहा होगा, फिर जाएगा उसी गाड़ी में बैठेगा, कोरोना नहीं फैलेगा।
देखिए, समस्या हमने बहुत सुन ली वकीलों की, अब थोड़ा सा हम सरकार को लेकर बात करते हैं। क्या सरकार का काम कुछ अच्छा रहा पूरे प्रदेश की अगर आपसे बात करते हैं या इस क्षेत्र की बात करें?
हाँ, बिल्कुल, सरकार ने पूरी तन्मयता से कोशिश भी की है। सरकार ने बहुत काम किया है और ये ज़रूरी नहीं सरकार हर काम को कर सके, जनता की भी ज़िम्मेदारी होती है कि अपने कर्तव्यों का पालन करे। कुछ मामलों में अधिवक्ता के हित में सरकार के उस तरह के कदम नहीं उठाए गए हैं जिस तरह से उठाना चाहिए था गवर्नमेंट को।
नहीं, अधिवक्ताओं की अगर बात ना करें तो वो तो देखिए बात बहुत कर ली हमने, सबने बताया कि समस्याएं कोरोना काल में बहुत रही हैं। मैं अगर आम जन, क्योंकि आप आम जनता भी हैं, आप वोट भी डालते हैं, अगर आप वोट डालने जाएंगे इस बार तो जहन में क्या रहेगा कि हम क्यों जनता सरकार के लिए वोट डालें, कि चाहे पक्ष में डाले विपक्ष में डाले?
नहीं, इस मामले में तो ऐसा कुछ विशेष नहीं है।
सर आप बताइए, क्या लगता है कि पिछले 5 सालों की अगर कार्यकाल की बात करें सरकार की, कमल खिलेगा या साइकिल चलेगी इस बार, ये बताइए।
अब कमल खिलेगा साइकिल चलेगी इसकी बात नहीं कर सकते, लेकिन सरकार 5 सालों में जो कार्य किया है, सिर्फ सड़क परियोजना को छोड़ करके किसान, अधिवक्ता, छात्र, रोजगारी पे सरकार ने कोई कार्य नहीं किया है। कार्य किया है,
कानून व्यवस्था की अगर बात करें तो आप लोग अधिवक्ता भी हैं।
अच्छा, कानून व्यवस्था पे सरकार ने काम किया है, इसका हम लोग समर्थन करते हैं। लेकिन अगर देखा जाए सिर्फ सड़क परियोजना पे सरकार ने अच्छा कार्य किया है, इसमें कोई दो राय नहीं है, सिर्फ सड़क परियोजना, लेकिन छात्रों के लिए, अधिवक्ताओं के लिए और किसी के लिए कोई कार्य नहीं किया है।
अच्छा ये बताइए, क्योंकि ये कुंभ नगरी कहलाई जाती है, Prayagraj में हम इस वक्त मौजूद हैं, सिविल लाइंस का इलाका है, हाई कोर्ट इधर है। हमने देखा 2019 में सफलतापूर्वक से यहाँ पर कुंभ को भी आयोजन किया गया और उसके अगले साल में माघ मेला लगा, लेकिन उतनी जनता नहीं आई क्योंकि कोरोना काल के चलते उसको रोक दिया गया था। इस बार दोबारा से माघ मेला चल रहा है, कल और मौनी अमावस्या भी आने वाली है। सरकार की व्यवस्थाएं क्या ठीक रहती हैं?
नहीं, सरकार की व्यवस्था कुंभ मेला को लेकर के हर गवर्नमेंट से अच्छी है, इसमें कोई दो राय नहीं है। कुंभ मेला को लेकर के और सड़क परियोजना को लेकर के अधिवक्ताओं के लिए और किसी के लिए कोई कार्य नहीं किया है, चाहे किसान हो चाहे जो भी हो।
ये बताइए कि इस बार जब अधिवक्ता वोट डालने जाएगा तो जहन में क्या रहेगा, क्या मुद्दे रहेंगे उसके?
जी, प्रशासन का देखिए एकदम एक तरफ से गुंडई है। छात्रों की आवाज़ दबाना, अधिवक्ताओं से भी बहुत सही से पेश नहीं आते हैं। अभी आपका रेलवे वैकेंसी जो आई थी उसमें भी छात्रों को मारा गया, उनको बात के नहीं रखा गया, किस वजह से क्या हुआ, क्यों दंगा हुआ, और बहुत ज़्यादा लाठीचार्ज उसमें किए हैं।
आपका कहना है कि सरकार बेरोजगारी के मुद्दे पर कहीं ना कहीं फेल रही है।
एकदम फेल है, कोई भी व्यवस्था नहीं किया है।
मेरा नाम आदित्य नारायण पांडे है।
जी पांडे जी बताइए।
न्यायालय में मैं यहाँ प्रैक्टिस करता हूँ। हमारा 14 साल प्रैक्टिस हो गया। कानून सरकार के लिए अगर आप कहना चाहते हैं कि 5 साल में क्या किया, हमारे अधिवक्ता के विषय में एक एक शब्द कोई कुछ नहीं किया। सारे अधिवक्ता सड़क पे हैं जितने हैं, कोई काम नहीं कर पा रहे हैं जिनके पास हैं।
सारे तो खैर नहीं होंगे, देखिए कुछ ना कुछ तो, कोई नहीं है,
और कोई निधि जो सरकार की तरफ से उपक्रम होता है किसानों के दीजिए वो दीजिए, वकीलों के लिए कोई आज तक नहीं दिए हैं।
जबकि कोरोना काल में बहुत परेशानी रही।
बिल्कुल परेशानी आज भी हम लोग झेल रहे हैं भाई साहब, आज भी हम लोग झेल रहे हैं। और जिनका तो चल रहा है, चलिए, जो छोटे छोटे परिवार हैं, जो डेली उनका डेली बेसिस जो है प्रैक्टिशनर जो ओरिजिनल वकील हैं उनके पास आप देख लीजिए कि रो रहे हैं भाई साहब, बच्चे कैसे से पढ़ाना लिखाना। हम तो सरकार से निवेदन करते हैं जो भी अधिवक्ता हैं, जो प्रैक्टिशनर हैं, उनके लिए कुछ ऐसे निधि की व्यवस्था करें।
सरकार को कुछ करना चाहिए। हाँ जी बताइए, आखिरी बताइए
हाँ, करना चाहिए।
आप इस सरकार के विषय में जानना चाहते हैं, जो सरकार 80 और 20% की बात करती हो, अगर वो 20% के साथ गद्दारी कर सकते तो 80% के साथ भी कर। JNU में जो हुआ, जो और यूनिवर्सिटी में वो लोग मारे गए, वहीं आज इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में हो रहा है।
सर, आप यहाँ के स्थानीय मुद्दों की बात कीजिए ना।
अरे मैं आपसे वो स्थानीय बात कर रहा हूँ, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में बच्चे मारे गए, यहाँ से पलायन कर गए। जो 20% के साथ जो सरकार अपनी राजत्व की छतरी के नीचे अपनी प्रजा में संभाव नहीं देखती, उससे बड़ा गद्दार निकम्मा कोई
लाठीचार्ज हुआ उनके ऊपर।
भेदभाव करती है सर, भेदभाव हो रहा है,
नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो रहा है भेदभाव? 80 आपका चीफ मिनिस्टर कहता है 80 और 20% की लड़ाई है, तो भेदभाव नहीं आपको दिख रहा सामने?
लेकिन वो तो नारा देते हैं सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास कर दिया उन्होंने,
नहीं, अरे 80-20% भी कह रहे हैं कि नहीं कह रहे हैं? 80-20% किस बेस पे कर रहे हैं? सिर्फ गद्दारी के बेस पे कर रहे हैं ना। इस पर आप क्यों नहीं ध्यान देते हैं? दोनों की बात क्यों ले चलते हैं? आप 80-20 पर भी ध्यान दीजिए ना। वही चीफ मिनिस्टर 80-20 की भी बात कर रहा है। अगर वो 80-20, अरे 100 की बात करनी चाहिए।
लेकिन 100 की बात करनी चाहिए, 100 की बात करनी चाहिए।
अगर वो अपनी प्रजा में समभाव नहीं देख रहा है तो गद्दारी 80-20% करे तो 80%
देखिए ये पब्लिक है, ये पब्लिक है, ये पब्लिक है, सब जानती है। कह रहे हैं कि 80-20 की बात नहीं करनी चाहिए सरकार को, पूरे 100 की बात करनी चाहिए।
और वो साबित हो रहा है इलाहाबाद यूनिवर्सिटी।
और हमने बात की है यहाँ के प्रयागराज ये उत्तर क्षेत्र में जो हाईकोर्ट आती है वहाँ के तमाम जो वकील हैं उनका कहना है कि कोरोना काल में जो अधिवक्ता थे, जो वकील थे, उनके लिए सरकार ने कुछ भी काम नहीं करा है और जो छोटे वकील हैं उनके लिए कहीं ना कहीं जो रोज़गार का एक बड़ी समस्या खड़ी हो गई थी।
ऐसी गद्दार को, गद्दार सरकार को धरती पर आने कोई राइट नहीं है।
तो कुल मिलाकर कह सकते हैं पब्लिक है सब जानती है। हमने जानना चाहा है यहाँ के अधिवक्ताओं से कि पिछले 5 सालों में सरकार ने इन लोगों के लिए कुछ काम किया कि नहीं, क्योंकि पूरे प्रदेश से यहाँ पर लोग आते हैं और हाईकोर्ट यहाँ पर है। ऐसे में अधिवक्ताओं से जानने की हमने कोशिश की कि सरकार का कार्यकाल पिछले 5 साल का कैसा रहा है। कैमरामैन दिनेश देवांगन के साथ जितेंद्र चौहान, Prayagraj.